हलो फ्रेंट्स वेलकम तो माई चानल और तोड़ी वी आर गोईंग तो स्टड़ी दे कॉकाशन चॉट सर्कल रिटन बाई बेटोल्ट ब्रेच तो दोस्तों बेटोल्ट ब्रेच जर्मन मौरिनिस्ट प्ले राइटर है और यह काफी इंट्रेस्टिंग प्ले है ड्रामा जमीन उनकी है दरसल यह जमीन अबैंडन यानि त्याक करती थी सेकंड वॉल वार के चलते पहले ग्रूप यह कहते हैं कि हम यहां वार से पहले रह रहे हैं और अपनी बकडियों को पाल रहे हैं इसलिए यह जमीन उन्हें मिलनी चाहिए लेकिन दूसरी तरफ वाले लोग क कहते हैं कि इस जमीन पर खेती बारी करेंगे जिसे बहुत सारे लोगों को फाइदा पहुंचेगा और दूसरा ग्रूप उस जमीन को जीत जाता है क्योंकि उनका प्लान जादा सिंपल और सेंसिबल प्रॉफिटिबल है और फिर इस जीत को मनाने के लिए जश्न होता है उस स्टोरीज को कैशन सिटी की है जहां लीडर गवर्नर है गवर्नर ग्रैंट ड्यूक के अंदर काम करता है गवर्नर और उसकी वाइफ नैटेला को लड़का हुआ है जिसका नाम वो माइकल रग देते हैं बचा होते ही गवर्नर उसी में लगा रहता है उसी के साथ खेलता है और नैटेला को जादा टाइम नहीं देता इस अफेक्शन से नैटेला बहुत जेलिस फील करने लगती है गवर्नर का एक भाई है जिसे ड्रामा में फैट प्रिंस कहा गया है फैट प्रिंस बगावत कर देता है और गवर्नर को जान से मरवा देता है बगावत के चलते उस घर में पड़ा हुआ है और दो स्टोरीज वहां से शुरू हो जाती है दोस्तो पहली स्टोरी है स्टोरी ओफ ग्रुशा जो की ग्रुशा एक सिंपल किचन मेड है जिसकी इंगेजमेंट साइमन से हुई है साइमन एक सोलजर है बगावत के समय ग्रुशा को माइकल मिलता ह वो कसम खाती है कि उस बच्चे को बचाएगी वो फैट प्रिंस है ग्रुशा भी माइकल के साथ वो शहर छोड़ देती है शहर तो छोड़ देती है मगर बहुत जल्द उसके पास पैसों की कमी हो जाती है ग्रुशा माइकल के साथ अपने भाई के यहां जाती है उसका हाड के उस पार रहता है वो अपनी जिंदगी की आखरी स्टेज पर है और बस मरने ही बाला है उन दोनों की शादी हो जाती है और फैट प्रिंस ने जो बगावत करी थी वो भी खतम हो जाती है ग्रांड ड्यूक अब वापस आ चुका है अपनी आर्मी के साथ क्योंकि वार ख है कि यह जो बच्चा माइकल है वो ग्रूशा और जिसप्त का है जल्द ही सोलजर्स आते हैं और माइकल को चीन कर ले जाते हैं क्योंकि उन्हें पता है कि यह बच्चा नेट अलगा है अब उस बच्चे का क्या होता है ग्रूशा को वापस मिलता है या नहीं मिलता है यह हम बचता हुआ आदमी अज़दाक के पास आता है अपनी जान बचाते हुए और जो बचा लेता है बाद में अज़दाक को पता चलता है जसकी जान उसने बचाई वो और कोई नहीं बलकी ग्राण ड्यूक है ग्राण ड्यूक का पता लगते ही बहुत जाद ख़परा आजाता है क्योंकि अगर फैट परिंस को पता लग गया कि उसने ग्रेंड डूक जान बजाए तो उसे घड़ार गोशत कर दिया जाएगा एस्दाक तुरंट टाउन जाता है और बताता है कि उसने ग्रेंड डूक की जान बजाए Soldier's को उसकी बात पर यकीन नहीं आता बो उसे मजदाक में ले ले लेते हैं और छोड़ देते हैं अब फ़ैट प्रिंस अपने नेफ्यो को जज़ बिनाना चाहता है लेकिन इसे पहले वो अपने Soldier's को मौका देता है डिसाइड करने का और SOLDERS असदाग को चुनते हैं जज़ के लिए एस अजज असदाग को चार अजीब केस दिए जाते हैं और चारों केस में असदाग गरीबों के हक में फैसला सुना देता है इसलिए उसे गरीबों का मसीहा कहना शुरू कर दिया गया था लेकिन समय बीता गया दो साल के बाद अब दोस्तो ग्रैंड ड्यूक वापस आ गया अब अपना साशन करने के लिए अजदाक को गदार गोशित कर लिया गया और उसे गदार गोशित करके गिरफदार भी कर लिया गया वो अजदा को मारना चाहते हैं लेकिन ग्रैंट टूक आ जाते हैं और उसे बचा लेते हैं क्योंकि उसे अजदा का किया हुआ वो एहसान याद है अजदा को फिर से जज़ बना दिया जाता है अब लास्ट पार्ट है ड्रामा का कॉन्क्लूजन जिसमें की दोनों स्टूरीज अब मिलेंगी ग्रूशा और माइकल का केस अजदाक देख रहा है नैटला को पूरा भरोसा है कि वो केस जीच जाएगी क्योंकि वो माइकल की असली मा है और गवर्नर की बीवी है ग्रूशा को बीटे दो साल में महबत हो गई उस नहीं सी जान माइकल से और अब वो उसे खोना नहीं चाहती है साइमन भी आया है कोट ग्रूशा को सपोर्ट करने के लिए अजदाक ध्यान से पूरी बहस को सुनता है सबकी बातों को एक एक करके ध्यान से सुनता है और तब कहता है कि एक सर्कल बनाया जाए चौक की तरह सर्कल बनाया जाए और माइकल को उसमें रखा जाए और ग्रूशा और नेटला से कहा गया कि माइकल को अपनी और खीचो जो भी अपनी और खीचने में कामयाब होगा बच्चा उसे मिलेगा नैटला बच्चे को जोर से खीचती है और ग्रूशा छोड़ देती है अस्दाक उन से दुबारा खीचने को कहता है तो दुबारा नैटला जोर से खीचती है और ग्रूशा छोड़ देती है अस्दाग फिर फैसला गुरूशा के हक में सुना देता है और गुरूशा को ये बच्चा रखने को कह देता है गवर्नर की जाइदाद जबत कर ली जाती है जिस पर पब्लिक गार्डन्स बनाई जाएंगे और लास्ट में वो गुरूशा को अलॉग करता है जिस सब को डिवास देने के लिए ताकि वो साइमन से शादी कर सके और इस फैसले के बाद अस्दाग हमेशा हमेशा के लिए चला जाता है तो दोस्तों बहुत ही अच्छी ये है स्टोरी है ड्रामा बहुत अच्छा है तो इंट्रेस्टिंग हमेशा आपको अच्छी लगी हो तो चानल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें